मुँह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। सौ वर्षों बाद 24 जुलाई को कामिका एकादशी, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। जी हाँ दोस्तों दोस्तों श्रावण मास के कृष्ण पक्ष एकादशी को कामिका एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस दिन जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ इस व्रत को करते हैं, भगवान श्री हरि विष्णु जी का पूजन करते हैं, उनकी कृपा से वह व्यक्ति के सभी बिगड़े काम बनते चले जाते हैं। व्रत के उपवासकों के साथ साथ उनके पितरों के कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर उपासकों को इस दिन सच्ची श्रद्धा के साथ भक्ति पूर्वक के साथ पूजन किया जाए तो उपासकों को मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। संसार सागर में फंसे हुए मनुष्यों को मुक्ति के लिए कामिका एकादशी का व्रत करना चाहिए। कामिका एकादशी उपवास से, से, से सभी प्रकार के पाप और ताप नष्ट हो जाते हैं तथा संसार में इससे अधिक पापों को नष्ट करने वाला और कोई उपाय नहीं है। कामिका एकादशी के व्रत के दिन इस दिन भगवान श्री हरिविष्णु जी के चतुर्भुज रूप की पूजा की जाती है। ये व्रत सभी प्रकार के संसारिक बंधन से छुटकारा पाने के लिए श्रेष्ठ है। इस व्रत को करने वाला धन, वैभव, पुत्र, पौत्रादि आदि से सुख भोगता है। इस एकादशी के कथा को सुनने मात्र से वाजपेयी यज्ञ के फलों की प्राप्ति होती है। कामिका एकादशी के उपवास में शंख, चक्र, गदाधारी भगवान श्री हरि विष्णु जी का पूजन किया जाता है। जो मनुष्य इस एकादशी को धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भगवान श्री विष्णु जी के पूजन करते हैं, उन्हें गंगा स्नान के फल की भी प्राप्ति होती है, बल्कि उससे भी अधिक उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में केदार और कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जिस पुण्य फलों की प्राप्ति होती है, वह पुण्य फल कामिका एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी की भक्ति पूर्वक पूजा करने से प्राप्त हो जाती है। आभूषणों से युक्त बछड़ा सहित गौदान करने से जो पुण्य फल प्राप्त होता है, वो फल कामिका एकादशी के उपवास से मिट जाता है। जो उत्तम विधि से श्रावण मास की कामिका एकादशी का व्रत करते हैं, उपवास रखते हैं तथा भगवान विष्णु जी का पूजन करते हैं, उनके सभी, उनसे सभी देव, नाग, किन्नर, पितृ आदि की पूजा हो जाती है। इसलिए पाप से चलने वाले व्यक्ति को विधि विधान सहित इस व्रत को करना चाहिए। संसार सागर तथा पापों में फंसे हुए मनुष्य को इससे मुक्ति पाने के लिए कामिका एकादशी का व्रत करना चाहिए। एकादशी का व्रत जो हर माह के कृष्ण पक्ष में और शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन किया जाता है। इस एकादशी यानी इसे एकादशी ग्यारह तिथि तथा व्रत के नाम से भी जाना जाता है और हर एकादशी व्रत का अपना अपना विशेष महत्व माना गया है। इसी प्रकार से श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का अपना विशेष महत्व है। यह व्यक्ति के सभी प्रकार के पापों को नष्ट करने वाला और सभी प्रकार के सुख और समृद्धि को प्रदान करने वाला है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कामिका एकादशी के व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में और पारण समय के बारे में। एकादशी तिथि प्रारंभ समय तेईस जुलाई 2022 को दिन शनिवार को सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट से शुरू होकर और समाप्ति का समय होगा 24 जुलाई 2022 दिन रविवार दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट तक। तो सूर्य उदय व्यापनी और द्वादशी युक्त समय जो रहेगा, वह समय 24 जुलाई 2022 दिन रविवार को प्राप्त हो रहा है। तो इस दिन इस व्रत को किया जाएगा और इस व्रत का पारण जो कि 25 जुलाई 2022 दिन सोमवार को इस व्रत का पारण किया जाएगा। सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट से सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट तक इस व्रत का पारण किया जाएगा और इस शुभ मुहूर्त में आप पारण ज़रूर करें। दोस्तों, खास बात तो यह कि इस बार की यह कामिका एकादशी के दिन सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग का निर्माण हो रहा है। कई सारे दुर्लभ शुभ संयोगों के बनने से माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु की अपार कृपा बनी हुई है। माँ लक्ष्मी कृपा से इस दिन आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होने वाले हैं। खासकर इस दिन कई सारे अद्भुत शुभ संयोग के बनने से माता लक्ष्मी खास कृपा कुछ विशेष राशियों पर पड़ने जा रही है, जिसके कारण कुछ राशियाँ ऐसी हैं कि जिनकी लॉटरी लगने वाली है, जिनकी किस्मत चमकने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले सूर्य उदय से पहले उठकर भगवान विष्णु की पूजा आराधना करें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय और माता लक्ष्मी के महा ओम महालक्ष्मी देवो नमो नमः। इस मंत्र का जाप करें, फिर आप व्रत का संकल्प लें, इस दिन चावल का सेवन ना करें। दोस्तों, खास बात तो है कि इस बार इस कामिका एकादशी के दिन सौ वर्षों बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है कि सर्वार्थ सिद्धियोग, अमृत सिद्धियोग और भी कई सारे दुर्लभ राजयोग का निर्माण होने के चलते कुछ राशियों की लॉटरी लगने वाली है, कुछ राशियाँ धन से मालामाल बनने वाली हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियाँ कौन कौन सी है जिनके ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा बरसने वाली है? आज हम आपको इस वीडियो में इन्हीं भाग्यशाली और खुशनसीब राशियों के बारे में बताने वाले हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी मिस ना करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, बता दें कि सबसे पहले जो खुशनसीब जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों कन्या राशि। कन्या राशि का आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। लॉटरी सट्टा में भाग लेंगे तो ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य आपके रुके हुए थे, जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। धन संपत्ति में इजाफा होगा, तेज़ी से लाभ देखने को मिलेगा। व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से इस कामिका एकादशी के दिन आपकी लॉटरी लग सकती है। साथ ही साथ आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे, व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी कृपा से आपका बिज़नेस व्यापार तेज़ी से चलेगा। धन संपत्ति के साथ साथ आप मान सम्मान भी हासिल करेंगे। समाज में आपकी प्रतिष्ठा और लोकप्रियता बढ़ेगी। इसमें दोस्तों में इजाफा होगा, दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। अब अगली जो राशि आती है यानी दूसरी, वो है यहाँ पर दोस्त बता दे मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि 24 जुलाई को कामिका एकादशी है। इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और इन्हीं कारण से माता लक्ष्मी की अपार कृपा आपके ऊपर बनने वाली है। माता लक्ष्मी जी आपके घर में अपने कदम रखने वाली हैं और आपके जीवन में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति के मामले में काफ़ी लकी रहेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। धन संपत्ति में तेज़ी से इजाफा करेंगे। व्यापार में तेज़ी से आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी लगने वाली है। लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। व्यापार में वृद्धि होगी। यह कामिका एकादशी आपके लिए काफ़ी लकी रहेगी। बता दें कि आपके मुंह से निकलते ही हर इच्छाएं हो जाएंगी पूरी, क्योंकि माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। भाग्य सातवें आसमान पर रहेगा। बता दें कि इस एकादशी के व्रत के प्रभाव से आपको जो फल प्राप्त होगा वो कभी नहीं होगा। बता दें कि अब आप नई नौकरी लगेगी आपकी और नई नौकरी में आपको इजाफा होगा। साथ ही पहले से अगर कर रहे हैं तो पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान और सैलरी में वृद्धि और आपका प्रमोशन होगा। दूसरी जगह पर स्थानांतरण के योग बनेंगे। साथ ही कई महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकातें होंगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। धन संपत्ति में तेजी से लाभ होगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति के साथ साथ आपके व्यापार में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। व्यापार के मामले में आपकी किस्मत चमक जाएगी। कई ऐसे काम पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से अधूरे पड़े थे। बता दें कि अब इन चार राशियों की किस्मत में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहेगा। इन चार राशियों की किस्मत चमकने वाली है। इन चार राशियों के जीवन में अब अपार धन संपत्ति का लाभ होगा। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से इन्हें कामयाबी प्राप्त होती नजर आएगी। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, इन्हें पूरा कर सकते हैं। इन चार राशियों की किस्मत को माता लक्ष्मी सवार देंगी। तो दोस्तों, ये चार राशियों की लॉटरी लगने की संभावना सबसे ज़्यादा है। इसलिए तो कहा है कि मुंह से निकलते ही हर इच्छा होगी पूरी। सौ वर्षों बाद 24 जुलाई को कामिका एकादशी, चार राशियों को लगेगी लॉटरी। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। जय माँ लक्ष्मी।